विश्व के सर्वश्रेष्ठ पुरस्कारों में से एक नोबेल पुरस्कार 2024 की कंप्लीट घोषणा हो चुकी है। और फ्रेंड्स, ये टॉपिक आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और ट्रेंडिंग है। अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हो तो फ्रेंड्स, वो सभी क्वेश्चन जो आपके exam के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं वो मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आया हूँ। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है। फ्रेंड, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं वो सब कुछ मैं आपको करवाने वाला हूँ। अगर आप ये एक वीडियो देख लेते हो, आपको किसी और वीडियो पर डिपेंड होने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अपने आप में ये कंप्लीट वीडियो रहने वाली है। ये आपके Ravi Sir का वादा है। तो चलिए हम स्टार्ट कर लेते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूँ कि डेली Current Affairs क्लास हमारी स्टार्ट हो चुकी है current affairs by Ravi YouTube channel पे। यहाँ पे जाके आप डेली Current Affairs क्लास ले सकते हो। और इसी के साथ एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपके लिए ये है कि इसका जो पीडीएफ है ना, मैं अपने मोबाइल एप्लीकेशन पे डाल दूंगा। Ravi Study GK को आप इंस्टॉल कर लीजिए, वहाँ पे आपको फ्री पीडीएफ वाला ऑप्शन मिलेगा, वहाँ पे जाके आपको ये मिल जाएगा इसका पीडीएफ, ठीक है। फ्री पीडीएफ में जाना, वहाँ पे ट्रेंडिंग टॉपिक होगा, वहाँ पे मिल जाएगा। साथ में फ्री टेस्ट भी ज़रूर लगा लेना, फ्री टेस्ट वाले ऑप्शन पे मोबाइल एप्लीकेशन पे, ठीक है। और हमारा Telegram Ravi Study GK है, इसे भी आप इंस्टॉल कर लेना अपने फ़ोन में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे नोबेल पुरस्कार के बारे में। नोबेल पुरस्कार की स्थापना तब की गई जब व्यवसायी और उद्यमी अल्फ्रेड नोबेल की मृत्यु हो गई और उन्होंने अपनी संपत्ति का अधिकांश हिस्सा भौतिकी, रसायन विज्ञान, चिकित्सा, साहित्य और शांति के क्षेत्र में पुरस्कारों की स्थापना के लिए छोड़ दिया। अल्फ्रेड नोबेल की वसीयत में कहा गया है कि पुरस्कार उन लोगों को दिया जाना चाहिए जिन्होंने पिछले वर्ष मानव जाति को सबसे अधिक लाभ पहुंचाया हो। उन्होंने डायनामाइट का आविष्कार करने के लिए उनको डायनामाइट का आविष्कार करने के लिए जाना जाता है। मतलब जो अल्फ्रेड नोबेल है, इन्होंने डायनामाइट का आविष्कार किया था। आपको बताना चाहता हूँ, पहली बार जो नोबेल पुरस्कार है ये वर्ष 1901 में प्रदान किए गए थे, तब से यह प्रतिवर्ष प्रदान किए जाते रहे हैं। I hope आपको नोबेल पुरस्कार के बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन पता लग गई। आगे हम देखते हैं नोबेल दिवस। नोबेल दिवस जो है हर वर्ष 10 दिसंबर को मनाया जाता है। अल्फ्रेड नोबेल की मृत्यु की वर्षगांठ का प्रतीक है ये नोबेल दिवस, और यह वह दिन है जब नोबेल पुरस्कार विजेताओं को नोबेल पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं। मतलब फ्रेंड, इसकी जो घोषणा होती है ना, अक्टूबर महीने में होती है नोबेल पुरस्कार की, ठीक है। और दिए कब जाते हैं? दिए जाते हैं ये दिसंबर महीने में, 10 दिसंबर को, ठीक है। 10 दिसंबर को नोबेल दिवस होता है, मतलब इस दिन ना अल्फ्रेड नोबेल की पुण्यतिथि होती है। डायनामाइट के आविष्कारक के नाम से मशहूर प्रसिद्ध वैज्ञानिक अल्फ्रेड नोबेल का जन्म 1833 में स्टॉकहोम, स्वीडन में हुआ था। आगे हम देखते हैं नोबेल पुरस्कार के बारे में कुछ और important पॉइंट में। जितने भी पॉइंट मैं यहाँ पे आपके लिए मैं लेकर आया हूँ ना, सभी अपने आप में क्वेश्चन भी हैं, ठीक है। नोबेल पुरस्कार मरणोपरांत नहीं दिया जाता, ये आपको पता होना चाहिए। हालांकि अगर किसी व्यक्ति की मृत्यु पुरस्कार की घोषणा के बाद और दिसंबर में होने वाले समारोह के बीच हो जाती है तो उसे पुरस्कार दिया जा सकता है। देखिए फ्रेंड्स, ये जो नोबेल पुरस्कार है ना, ये मरणोपरांत नहीं मिलता। मतलब अगर किसी इंसान की डेथ हो जाती है तो उस इंसान का नाम nobel पुरस्कार में नहीं आएगा, ठीक है, जिसकी डेथ हो गई है। लेकिन अगर किसी पर्सन का नाम, पर्सन को nobel पुरस्कार की घोषणा की जाती है अक्टूबर में और अक्टूबर के बाद और 10 दिसंबर से पहले उसकी अगर डेथ हो जाती है, यानी मृत्यु हो जाती है, तो वह nobel पुरस्कार उसको मिलेगा, ठीक है। nobel फाउंडेशन ने 2023 nobel पुरस्कारों के लिए पुरस्कार राशि को एक मिलियन क्रोनर से बढ़कर 11 मिलियन क्रोनर कर दी गई है। तो मैं देखो फ्रेंड्स, आपको बताना चाहता हूँ कि जो nobel फाउंडेशन है ये विजेताओं को कितनी राशि प्रदान करता है। पहले एक मिलियन करता था, एक मिलियन क्रोनर करता था, लेकिन अब 11 मिलियन क्रोनर कर दिया है। सभी विजेताओं को स्टॉकहोम स्वीडन में एक समारोह में पुरस्कार प्राप्त होते हैं, जबकि शांति पुरस्कार जो है ओस्लो नॉर्वे में प्रदान किया जाता है। तो यहाँ पे आपको समझने वाली बात क्या है कि देखो nobel पुरस्कार जो है ना छः क्षेत्रों में दिए जाते हैं, ठीक है। छः क्षेत्रों में से जो शांति वाला है ना, इसको छोड़कर सभी पुरस्कार जो हैं स्वीडन के स्टॉकहोम में दिए जाते हैं, लेकिन जो शांति वाला है ये नॉर्वे ओस्लो में प्रदान किया जाता है। अब हम बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, nobel पुरस्कार में हरा सोना चढ़ाया हुआ nobel पुरस्कार पदक मिलता है, एक डिप्लोमा और पुरस्कार राशि की पुष्टि करने वाला एक दस्तावेज शामिल होता है। और फ्रेंड्स हम ये पढ़ लेते हैं कि जो छः क्षेत्रों के पुरस्कार हैं कौन-कौन से हैं और कौन प्रदान करता है। सबसे पहले हम बात करेंगे फ्रेंड्स भौतिकी और रसायन विज्ञान की। भौतिकी मतलब फिजिक्स और रसायन विज्ञान मतलब केमिस्ट्री, ठीक है। फिजिक्स और केमिस्ट्री का जो nobel prize है ना, ये स्वीडिश एकेडमी ऑफ साइंस प्रदान करता है। इसी के साथ अगर हम बात करें मेडिसिन की, ठीक है, मेडिसिन की अगर हम बात करते हैं, ये प्रदान करता है स्टॉकहोम स्थित करोलिंस्का संस्थान। तीसरा है फील्ड साहित्य यानी कि लिटरेचर, ये प्रदान करता है स्टॉकहोम स्थित स्वीडिश एकेडमी। फोर्थ है शांति पुरस्कार, ये आपने ध्यान रखना है, ये स्वीडन प्रदान नहीं करता, ये नॉर्वे की जो संसद स्टार्टिंग ये प्रदान करती है। उसके बाद है स्वीडिश सेंट्रल बैंक जो कि इकोनॉमिक्स यानी कि अर्थशास्त्र का nobel पुरस्कार प्रदान करती है, ठीक है। तो इसको लाइन को अब ध्यान से समझना है। Swedish central bank Sveriges Riksbank ने 1967 में अल्फ्रेड nobel की स्मृति में आर्थिक विज्ञान में पुरस्कार 1967 में स्थापित किया और इसे पहली बार 1969 में दिया गया। मतलब यहाँ पे आपको ये समझना है कि जो अर्थ आर्थिक विज्ञान है यानी कि इकोनॉमिक्स का जो nobel पुरस्कार है, इसकी स्थापना 1967 में हुई थी। कब हुई थी? 1967 में, और ये पहली बार 1969 में दिए गए थे। बढ़ते हैं नेक्स्ट में। अब फ्रेंड देखो हमारे एमसीक्यू स्टार्ट हो गए। जितना भी मैंने आपको थ्योरी से समझाना था nobel पुरस्कार के बारे में वो समझा दिया। अब जो क्वेश्चन आपको मैं करवाऊंगा ना, यकीन मानिए सारे क्वेश्चन exam के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। और आपको बता देता हूँ कि मेरी क्वालिटी डिफरेंट कैसे रहने वाली है। देखो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको मैं ये बताऊंगा क्वेश्चन में कि जो पुरस्कार है वो जीता किसने है, ठीक है, ये तो इंपॉर्टेंट है ही exam के लिए। और इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको बताऊंगा कि जो तीनों प्राप्त करता है यानी कि तीनों जो विनर्स हैं, मतलब जो भी विनर होंगे वो किस देश से हैं वो आपको बताऊंगा।
उसके बाद उनको यह पुरस्कार क्यों मिला है ये आपको बताने वाला हूँ, पुरस्कार किसने दिया है वो आपको बताऊंगा और पिछले साल वाला भी साथ साथ में रिवाइज करते हुए चलूँगा। अगर आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो का कंटेंट और आपके Ravi Sir की मेहनत पसंद आ रही है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी दें कि आपको आपके Ravi Sir की वीडियो कैसी लगती है। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा पहला क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र के क्षेत्र में 2024 के नोबेल पुरस्कार से किसे सम्मानित किया जाएगा? देखिए फ्रेंड्स, 2024 में टोटल मिला के तीन लोगों को मिलेगा इकोनॉमिक्स यानी कि अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार। तो नाम राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। नाम देख लेते हैं, डारोन एसे एसमोग्लू, ठीक है, डारोन एसमोग्लू, साइमन जॉनसन और जेम्स ए रॉबिन्सन। इन तीन लोगों को मिलेगा 2024 में अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार। डिटेल में समझते हैं, तीनों प्राप्तकर्ताओं के देश देख लेते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे डारोन एसमोग्लू की। किसकी? डारोन एसमोग्लू की। ये तुर्की अमेरिकी अर्थशास्त्री हैं। बात करते हैं साइमन जॉनसन की, ब्रिटिश अमेरिकी अर्थशास्त्री हैं। जेम्स ए रॉबिन्सन, ये ब्रिटेन देश के हैं। I hope आपको उनके बारे में पता लग गया। अब उनको क्यों मिला है ये आप ध्यान से समझिए। डारोन एसमोग्लू ने अपने शोध कार्य में राजनीतिक और आर्थिक संस्थाओं के प्रभाव को समझने का प्रयास किया। उनका काम यह दर्शाता है कि कैसे संस्थाएं विकास और समृद्धि को प्रभावित करती हैं। उनके अलावा साइमन जॉनसन और जेम्स ए रॉबिन्सन भी अर्थशास्त्र के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान देने वाले विद्वान हैं, जिन्होंने वैश्विक अर्थव्यवस्था की जटिलताओं को समझने समझाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। अब मैं आपको ये बताता हूँ कि ये जो पुरस्कार है कौन प्रदान करता है इकोनॉमिक्स का, ठीक है, Royal Swedish Academy of Science जो कि स्वीडन में है, जिसने इसने प्रदान किया है। अब हम देख लेते हैं 2023 का। 2023 के विजेताओं के बारे में जानते हैं। पिछले वर्ष 2023 में यह पुरस्कार क्लाउडिया गोल्डिन को प्रदान किया गया था, जिन्होंने महिलाओं के श्रम बाजार में स्थिति को समझने में महत्वपूर्ण शोध किया। तो आपको पता लग गया कि 2023 में किसे मिला था, क्लाउडिया गोल्डिन को। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। 2024 के शांति के नोबेल पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए, निहोन हिडानक्यो। आपको बताना चाहता हूँ निहोन हिडानक्यो जो कि जापानी संगठन है, इसे 2024 के शांति के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। क्यों दिया गया है? 2024 का नोबेल शांति पुरस्कार जापानी संगठन निहोन हिडाक्यो को 1945 में हिरोशिमा और नागासाकी के परमाणु बमबारी से बचे लोगों द्वारा सहायता प्राप्त परमाणु हथियारों के खिलाफ उनकी सक्रियता के लिए प्रदान किया गया है। कौन प्रदान करता है ये देख लेते हैं। नोबेल शांति पुरस्कार को नॉर्वे के ओस्लो में प्रदान किया जाता है और प्राप्तकर्ता को नॉर्वे की संसद द्वारा नियुक्त पाँच सदस्यीय समिति नॉर्वेजियन नोबेल समिति द्वारा चुना जाता है। I hope आपको ये पता लग गया कि शांति का नोबेल पुरस्कार किसे मिला, निहोन हिडानक्यो को, जो कि क्या है, एक जापानी संगठन है। क्यों दिया गया? 2024 का नोबेल शांति पुरस्कार जापानी संगठन निहोन हिडाक्यो को 1945 में हिरोशिमा और नागासाकी के परमाणु बमबारी से बचे लोगों द्वारा सहायता प्राप्त परमाणु हथियारों के खिलाफ उनकी सक्रियता के लिए प्रदान किया गया। I hope आपको ये चीज़ समझ आ गई। अब मैं आपको बता देता हूँ कि तेईस के विजेता के बारे में। ईरान में महिलाओं के उत्पीड़न का मुकाबला करने में उनके उल्लेखनीय प्रयासों और सभी के लिए मानवाधिकारों और स्वतंत्रता को आगे बढ़ाने के प्रति उनके अटूट समर्पण के लिए नरगिस मोहम्मदी को nobel शांति पुरस्कार 2023 मिला। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। साहित्य के क्षेत्र में 2024 के nobel पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा option B, Han Kang. Han Kang, ठीक है, ये नाम आपने ध्यान रखना है। हान कांग को साहित्य यानी कि लिटरेचर में 2024 का nobel पुरस्कार मिला। प्राप्तकर्ता किस देश के हैं ये देख लेते हैं। हान कांग कांग जो हैं ये दक्षिण कोरिया की हैं। नाम ध्यान रखना है आपने, आपको ना हांगकांग जो देश है ना उससे याद करने में आसानी रहेगी, ठीक है। तो हांगकांग नहीं है, हान कांग है, ठीक है। हान कांग को जो कि दक्षिण कोरिया की हैं, इन्हें मिला है साहित्य के क्षेत्र में 2024 का nobel पुरस्कार। क्यों दिया गया? साहित्य में 2024 का nobel पुरस्कार दक्षिण कोरियाई लेखिका हान कांग को उनकी गहन काव्य गद्य के लिए दिया गया, जो ऐतिहासिक आघातों का सामना करता है और मानव जीवन की नाजुकता को उजागर करता है। 2023 में किसे मिला था? जॉन फासे को। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। रसायन विज्ञान यानी कि केमिस्ट्री के क्षेत्र में 2024 के nobel पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। तीन वैज्ञानिकों को मिला है, ठीक है। 2024 का जो रसायन विज्ञान का nobel पुरस्कार है, डेविड बेकर, डेमिस हसाबिस और जॉन एम जम्पर, इन तीन वैज्ञानिकों को मिला है रसायन विज्ञान के क्षेत्र में 2024 का nobel पुरस्कार। तीन प्राप्तकर्ता जो है किस देश के हैं ये मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, डेविड बेकर अमेरिका के हैं, डेमिस हसाबिस ब्रिटेन देश के और जॉन एम जम्पर अमेरिका के हैं, ठीक है। ये आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में डायरेक्टली कि कौन जिनको nobel पुरस्कार मिला है वो किस देश से हैं, डायरेक्टली एग्जाम में पूछा जाएगा और पूछा भी गया है पिछले एग्जामों में, ठीक है। अब मैंने आपको तीन वैज्ञानिकों के नाम बता दिए जिनको कि 2024 में रसायन विज्ञान के क्षेत्र में nobel पुरस्कार मिला। अब मैं जहाँ बता देता हूँ आपको कि इनको क्यों मिला है, ये समझने वाला है। देखिए, जो पहला हिस्सा है ना डेविड बेकर को मिला है, जिन्होंने नई तरह के प्रोटीन का निर्माण किया। प्रोटीन डिज़ाइन एक तकनीक है जिसमें प्रोटीन की संरचना में बदलाव कर नए गुण वाले प्रोटीन तैयार किए जाते हैं। इससे दवा और वैक्सीन बनाने में मदद मिलती है। वहीं प्राइज़ का जो दूसरा हिस्सा है ना वो मिला है डेमिस और जॉन जम्पर को, ठीक है। किनको? डेमिस और जॉन जम्पर को, जिन्होंने एक ऐसा एआई मॉडल बनाया जिसने कॉम्प्लेक्स प्रोटीन के स्ट्रक्चर को समझने में मदद की है। कौन प्रदान करता है? Royal Swedish Academy of Science Sweden में है। 2023 विजेता देख लेते हैं। क्वांटम डॉट्स के अभूतपूर्व आविष्कार और संश्लेषण के लिए Moungi G Bawendi, Louis E Brus तथा अलेक्सी आई एकिमोव को रसायन विज्ञान में nobel पुरस्कार मिला। कब का? 2023 का। देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है ना, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। बहुत मेहनत करी है मैंने आप सभी के लिए बेस्ट कंटेंट को अपनी वीडियो में रख कर।
बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। भौतिकी, जिसे कि हम फिजिक्स बोलते हैं, भौतिकी के क्षेत्र में 2024 के नोबेल पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? देखिए, दो वैज्ञानिकों को मिला है फिजिक्स के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2024 भौतिकी यानी कि फिजिक्स के क्षेत्र में। तो नाम देखिए, जॉन हॉपफील्ड, ठीक है, जॉन हॉपफील्ड और जेफरी हिंटन, ठीक है, इन दो वैज्ञानिकों को मिला है भौतिकी के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2024 का। दोनों प्राप्तकर्ता किस देश के हैं? जॉन हॉपफील्ड अमेरिका के और जेफरी हिंटन ये भी अमेरिका के हैं। क्यों मिला है ये देख लेते हैं। अमेरिकी वैज्ञानिक जॉन हॉपफील्ड और जेफरी हिंटन को मशीन लर्निंग को सक्षम बनाने वाले खोजों के लिए भौतिकी के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। कौन प्रदान करता है? Royal Swedish Academy of Science, Stockholm, Sweden. 2023 के विजेता भी देख लेते हैं, पियरे एगोस्टिनी जो कि फ्रांस के, फेरेंक क्राउज हंगरी के और एनी एलहुयर ये हैं फ्रांस के। नेक्स्ट क्वेश्चन करवाने से पहले आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि आपके Ravi Sir की जो eBOOK की वेबसाइट है वो है W W W dot Ravi books P D F dot com, W W W dot Ravi books P D F dot com और इसे आप जाके हमारी ई बुक्स बाय कर सकते हो। जी एस की जो eBOOK है हमारी 11,000 जी के जी एस की वो भी लॉन्च हो चुकी है, पार्ट वन इसका लॉन्च हो चुका है, ठीक है, यहाँ पे जाके आप बाय कर सकते हो। साथ में हमारी Current Affairs की बुक भी आपको इसी वेबसाइट पे मिल जाएगी। आपको गूगल पे क्या सर्च करना है, W W W dot Ravi books P D F dot com, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। Mobile application Ravi study G K install कर लीजिए। फ्री टेस्ट में जाके आप टेस्ट लगा लेना पूरा कंप्लीट, क्योंकि टेस्ट आपके लिए बहुत ज़रूरी है। पी डी एफ भी आपको यहीं पे मिल जाएगा जब फ्री पी डी एफ वाले ऑप्शन में आप जाओगे तो, ठीक है। और अगर आपने पुराना एप्लीकेशन इंस्टॉल किया हुआ उसको आप रिमूव करके नया वाला ऐप को इंस्टॉल करना है आपको, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन सी, उपयुक्त दोनों, विक्टर एम्ब्रोस और गैरी रुवकुन, ठीक है, इन दो वैज्ञानिकों को मिला है चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2024, यानी कि मेडिसिन के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार। नाम याद रखना है विक्टर एम्ब्रोस और गैरी रुवकुन। दोनों प्राप्तकर्ता किस देश के हैं? विक्टर एम्ब्रोस अमेरिका के, गैरी रुवकुन ये भी अमेरिका के। क्यों दिया गया है? वैज्ञानिकों को एम एम आर एन ए यानी कि माइक्रो आर एन ए की खोज और पोस्ट ट्रांसक्रिप्शनल जीन विनियमन में इसके योगदान के लिए यह प्रतिष्ठित पुरस्कार मिला। ये आपको ध्यान रखना है। कौन प्रदान करता है? स्वीडन का जो करोलिंस्का इंस्टीट्यूट है इसने दिया है। विजेता 2023 से कौन थे? कैटालिन कारिको और ड्रू विस्मैन, ठीक है। और 2024 से कौन है चिकित्सा के क्षेत्र में यानी कि मेडिसिन के नोबेल पुरस्कार विजेता? विक्टर एम्ब्रोस और गैरी रुवकुन। देखिए फ्रेंड, जितने भी important क्वेश्चन थे ना 2024 नोबेल पुरस्कार के, वो मैंने आपको करवा दिए। अब हमारे स्टैटिक वाले क्वेश्चन स्टार्ट हो गए हैं, इनमें से भी एग्जाम में क्वेश्चन ज़रूर आता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
क्वेश्चन है, नोबेल पुरस्कार किनकी याद में हर साल दिया जाता है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का option B, Alfred Nobel. Alfred Nobel की याद में हर साल नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। इनका जन्म स्वीडन में 21 अक्टूबर 1833 को हुआ था। उन्होंने डायनामाइट नामक विस्फोटक का आविष्कार किया था। 10 दिसंबर 1896 को इटली के सॉन रेमो में अल्फ्रेड नोबेल का देहांत हो गया। और फ्रेंड लास्ट में ना आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जो होते हैं ना, पीवाई की क्वेश्चन, वो भी करवाने वाला हूँ मैं, ठीक है। नेक्स्ट है, नोबेल पुरस्कार कितने क्षेत्रों में दिया जाता है? तो राइट आंसर है नोबेल पुरस्कार जो है प्रेजेंट में छः क्षेत्रों में दिया जाता है। पहले पाँच क्षेत्रों में दिया जाता था, लेकिन लास्ट में कौन सा ऐड हुआ? इकोनॉमिक्स का, यानी कि अर्थशास्त्र का। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नोबेल पुरस्कार जो है छः क्षेत्रों में दिया जाता है, देख लीजिए, चिकित्सा, भौतिकी, रसायन, शांति, अर्थशास्त्र और साहित्य। नोबेल पुरस्कार हर साल कब दिया जाता है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए, 10 दिसंबर को नोबेल पुरस्कार जो है हर साल दिए जाते हैं। नोबेल पुरस्कार के विजेताओं की घोषणा प्रतिवर्ष अक्टूबर में की जाती है। 10 दिसंबर को अल्फ्रेड नोबेल की पुण्यतिथि पर इसे प्रदान किया जाता है। अगला क्वेश्चन, पहली बार नोबेल पुरस्कार कब दिए गए थे? काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है ये, और हर एग्जाम में पूछा जाता है। देखो फ्रेंड्स, अगर मेरा, अगर मैं आपको ये बोल रहा हूँ ना कि सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, तो मतलब ये समझ लो कि जितने भी वन डे एग्जाम होते हैं, एसएससी के, पीसीएस के, ठीक है, डिफेंस एग्जाम, पुलिस एग्जाम, पटवारी एग्जाम, जितने भी वन डे एग्जाम है सभी के लिए वीडियो काफ़ी यूज़फुल है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, 10 दिसंबर 1901 को पहली बार नोबेल पुरस्कार दिए गए थे। वर्ष 1901 आपने ध्यान रखना है। नोबेल पुरस्कार 1901 में सबसे पहले हेनरी डुनांट और फ्रेडरिक पैसेसे को मिला था। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अर्थशास्त्र के क्षेत्र में पहला नोबेल पुरस्कार किनको मिला था? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी, उपयुक्त दोनों। सबसे पहले आपको बताना चाहता हूँ कि इनको ये पुरस्कार 1969 में मिला था, है ना, जो पहली बार मिले थे ना 1969 में इकोनॉमिक्स के। तो दोनों के नाम आपको पता होने चाहिए, रैगनर फ्रिश जो कि नॉर्वे के हैं, जन टिम्बरजैन नीदरलैंड के हैं। इन दो को मिला था अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अर्थशास्त्र के क्षेत्र में अब तक किन दो भारतीयों को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया जा, किया गया है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी, उपयुक्त दोनों। अमर्त्य सेन 1998 में मिला था इनको, अभिजीत बनर्जी 2019 में इनको नोबेल पुरस्कार मिला था। अमर्त्य सेन पहले भारतीय थे जिनको अर्थशास्त्र के क्षेत्र में 1998 में नोबेल पुरस्कार मिला था। अभिजीत विनायक बनर्जी को 2019 का अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। अगला क्वेश्चन है, चिकित्सा क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार कौन प्रदान करता है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी, करोलिंस्का इंस्टीट्यूट। कहाँ पर है ये? स्वीडन में। चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार कौन प्रदान करता है? करोलिंस्का इंस्टीट्यूट, जो कि है स्वीडन में।
और शांति का कौन प्रदान करता है? नॉर्वे की संसद स्टार्टिंग द्वारा चुनी गई पाँच सदस्य समिति। रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान अर्थशास्त्र जो प्रदान करता है वो the Royal Swedish Academy of Science Sweden में है। साहित्य का प्रदान करता है स्वीडिश अकेडमी जो कि है स्वीडन में। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। दो अलग अलग क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किए जाने वाले पहले पुरुष कौन थे? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी लीनस पॉलिंग। ये नाम आपको ध्यान रखना है। दो अलग अलग क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किए जाने वाले पहले पुरुष थे। लीनस पॉलिंग को 1954 में रसायन विज्ञान के क्षेत्र में और उन्नीस सौ बासठ में शांति के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था। नेक्स्ट है 2004 में शांति नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किए जाने वाले पहले अफ्रीकी व्यक्ति कौन थे? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी वंगारी मथाई। ये नाम आपको ध्यान रखना है। 2004 में शांति नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किए जाने वाले पहले अफ्रीकी व्यक्ति थे। अगला क्वेश्चन, भौतिकी के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किए जाने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? तो राइट आंसर हो जाएगा option C Wilhelm Conrad Roentgen, जिसे आप, जिनको कि आप डब्ल्यू सी रॉन्गटन भी बोल सकते हो शॉर्ट में। भौतिकी के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार इनको मिला था पहली बार। कब मिला था? 1901 में। और क्यों मिला था इनको? एक्सरे की खोज इन्होंने करी थी। जर्मनी देश के थे ये डब्ल्यू सी रॉन्गटन। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अंग्रेजी भाषा में साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किए जाने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी रुडयार्ड किपलिंग। ये नाम आपको ध्यान रखना है। अंग्रेजी भाषा में साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किए जाने वाले पहले व्यक्ति थे। 1907 में द जंगल बुक के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किए जाने वाले पहले व्यक्ति थे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किए जाने वाली पहली महिला कौन थी? तो राइट आंसर हो जाएगा option B Baroness Bertha Sophie Felicita von Steiner. ये नाम आपको ध्यान रखना है। नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किए जाने वाली पहली महिला थी। इनको यह नोबेल शांति पुरस्कार 1905 में मिला था और यह ऑस्ट्रिया देश से हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किए जाने वाले सबसे कम उम्र के व्यक्ति कौन हैं? तो राइट आंसर हो जाता है option D Malala Yousafzai. Malala Yousafzai जो हैं सबसे कम उम्र के व्यक्ति हैं जिनको कि नोबेल पुरस्कार मिला है। मलाला यूसुफजई शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला था और यह पाकिस्तान देश से हैं। 2014 में इनको नोबेल पुरस्कार मिला था। इसी के साथ आपको बताना चाहता हूँ, नोबेल पाने वाले सबसे उम्रदराज व्यक्ति जॉन बी गुडएनफ है, जिनको कि 97 ईयर में नोबेल पुरस्कार मिला और यह अमेरिकी वैज्ञानिक हैं और जर्मनी देश के हैं। 2019 में इनको रसायन विज्ञान के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला था। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नोबेल पुरस्कार से तीन बार सम्मानित एकमात्र संगठन का क्या नाम है? तो राइट आंसर हो जाता है अंतर्राष्ट्रीय रेड क्रॉस समिति, यानी कि International Committee of the Red Cross.
रेड क्रॉस एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जिसका मिशन मानवीय ज़िंदगी व सेहत को बचाना है। इसकी स्थापना 1863 में हेनरी ड्यूनॉट ने जिनेवा में की। इसका मुख्यालय जिनेवा, स्विट्जरलैंड में है। इसे तीन बार 1917, 1944, 1963 में nobel शांति पुरस्कार भी मिला है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। गणित का nobel पुरस्कार किसे कहा जाता है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन सी, एबल पुरस्कार को गणित का nobel पुरस्कार कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, किसी एक क्षेत्र में अधिकतम कितने लोगों को nobel पुरस्कार दिया जा सकता है? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी, तीन। किसी एक क्षेत्र में अधिकतम तीन लोगों को nobel पुरस्कार दिया जा सकता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। प्रथम भारतीय कौन थे जिन्हें nobel पुरस्कार दिया गया था? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, रविंद्रनाथ टैगोर पहले भारतीय थे जिन्हें nobel पुरस्कार मिला था। रविंद्रनाथ टैगोर को साहित्य के क्षेत्र में nobel पुरस्कार दिया गया था। इनको nobel पुरस्कार 1913 में मिला था। रविंद्रनाथ टैगोर को उनकी रचना गीतांजलि के लिए nobel पुरस्कार दिया गया था। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। 1979 में nobel पुरस्कार पाने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, मदर टेरेसा। अगला क्वेश्चन, nobel पुरस्कार मरणोपरांत दिया जाना कब समाप्त किया गया? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, 1974 में। अगला क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र के लिए nobel पुरस्कार की शुरुआत कब हुई? इकोनॉमिक्स का nobel पुरस्कार की शुरुआत कब हुई, क्वेश्चन में बोला गया है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, 1969 में। पहला nobel पुरस्कार 1903 में किस महिला को मिला था? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, मैरी क्यूरी को पहला nobel पुरस्कार 1903 में मिला था, मतलब पहली महिला थी ये। 10 दिसंबर 1903 को उन्हें भौतिक विज्ञान के क्षेत्र में nobel पुरस्कार से नवाजा गया था। मैरी क्यूरी रेडियो एक्टिविटी की खोज इन्होंने करी थी। मैरी क्यूरी पोलैंड देश की रहने वाली थी। नेक्स्ट है, किन चार व्यक्तियों को दो बार nobel पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन ई, उपयुक्त सभी। Madam Curie, Linus Pauling, John Bardeen, Frederick Sanger, इन चार को चार दो बार nobel पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। देख लेते हैं, मैडम क्यूरी की बात करते हैं। इनको 1903 में रेडियो सक्रियता की खोज के लिए और वर्ष 1911 में शुद्ध रेडियम के निष्कर्षण के लिए। लीनस पॉलिंग की बात करते हैं, उन्नीस सौ चौवन में हाइब्रिडाइजेशन के सिद्धांत के लिए और उन्नीस सौ बासठ में नाभिकीय प्रयोग निषेध संधि एक्टिविज्म के लिए। जॉन बार्डिन को 1956 में ट्रांजिस्टर के आविष्कार के लिए और वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में अतिचालकता के सिद्धांत के लिए। फ्रेडरिक सेंगर की बात करते हैं, 1958 में इंसुलिन मॉलिक्यूल की संरचना के लिए और 1980 में वायरस न्यूक्लियोटाइड की सीक्वेंसिंग के लिए मिला था इनको। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। दो अलग अलग क्षेत्रों में nobel पुरस्कार से सम्मानित किए जाने वाली पहली और एकमात्र महिला कौन है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा option A, Marie Curie. Marie Curie को 1903 में भौतिकी के लिए और 1911 में रसायन विज्ञान के लिए nobel पुरस्कार से सम्मानित किया गया था।
अब देख लीजिए फ्रेंड्स, नोबेल पुरस्कार जीतने वाले भारतीय देख लेते हैं, ठीक है, चार पाँच भारतीय हैं, ठीक है। रविन्द्रनाथ टैगोर को 1913 में साहित्य के क्षेत्र में मिला था, सी वी रमन को 1930 में भौतिकी के क्षेत्र में, मदर टेरेसा को 1979 में शांति का नोबेल मिला था, कैलाश सत्यार्थी को 2014 में शांति का नोबेल मिला था, अमर्त्य सेन को 1998 में अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला था। भारतीय मूल के बारे में जान लेते हैं। हरगोविंद खुराना को 1968 में चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला। वी एस नॉयपॉल को 2001 में साहित्य के क्षेत्र में, वेंकट रामकृष्णन को 2009 में रसायन विज्ञान के क्षेत्र में, सुब्रमण्यम चंद्रशेखर को 1983 में भौतिकी के क्षेत्र में और अभी अभिजीत बनर्जी को 2019 में अर्थशास्त्र में। मतलब ये पाँच लोग हैं भारतीय मूल के और ऊपर जो मैंने आपको पाँच करवाई नोबेल पुरस्कार जीतने वाले भारतीय हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, कुछ पी वाई की क्वेश्चन मैं आपको करवा देता हूँ जो कि प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, ठीक है। ये हमारा लास्ट फेज है इस वीडियो का, इसके बाद आपके लिए दो क्वेश्चन का टेस्ट होगा और बाकी आपको मैं कंप्लीट इन्फॉर्मेशन अपनी ई बुक्स के बारे में बताऊंगा लास्ट में, ठीक है। ये कुछ पंद्रह के आसपास क्वेश्चन है प्रीवियस ईयर के। तो पहला क्वेश्चन है, नोबेल पुरस्कार की स्थापना किस देश ने की थी? स्वीडन ने की थी। प्रतिवर्ष छः क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। स्वीडन के सेंट्रल बैंक ने अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार स्थापित किया था। मतलब ये क्वेश्चन ना एग्जाम में पूछे गए हैं, मैंने इसको बस एक थ्योरी पार्ट में कन्वर्ट कर दिया है, ठीक है। एग्जाम में पूछा गया था कि अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार किसने स्थापित किया था? स्वीडन के सेंट्रल बैंक ने। अर्थशास्त्र में प्रथम नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया था? जॉन टिनब्रेगन और रेगनार फिस्क को 1969 में। सी वी रमन को प्रकाश प्रकीर्णन के क्षेत्र में कार्य करने के लिए 1930 में भौतिकी का नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट है, 1998 में नोबेल पुरस्कार विजेता भारतीय अमर्त्य सेन अर्थशास्त्र के कार्य में कार्य के लिए प्रसिद्ध हैं, ठीक है। इनको नोबेल पुरस्कार मिला था अर्थशास्त्र में 1998 में। कृषि वैज्ञानिक नॉर्मन बोरलाग 1970 में नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था इनको। एग्जाम में पूछा गया था कि बताओ कृषि वैज्ञानिक नॉर्मन बोरलाग को 1970 में कौन सा नोबेल पुरस्कार मिला था? नोबेल शांति पुरस्कार। नेक्स्ट है, उन्नीस सौ बावन में स्ट्रेट स्ट्रेप्टोमाइसिन की खोज के कारण वॉक्समैन को नोबेल पुरस्कार मिला था। मैरी क्यूरी को भौतिकी तथा रसायन श्रेणियों में नोबेल पुरस्कार मिला था। पियरे क्यूरी ने हेनरी बेक्यूरल और अपनी पत्नी मैरी क्यूरी के साथ रेडियोधर्मिता संबंधित खोजों के लिए वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में भौतिकी में नोबेल पुरस्कार को प्राप्त किया और साझा किया था। उसके बाद है जे जे थॉम्सन को इलेक्ट्रॉन की खोज के लिए 1906 में भौतिकी में नोबेल पुरस्कार मिला। विल्हेम रॉन्टगन को एक्सरे खोज के लिए 1901 में भौतिकी में प्रथम नोबेल पुरस्कार मिला। न्यूरॉन सिद्धांत के लिए वर्ष 1906 में नोबेल पुरस्कार सैंटियागो रैमन वाई वाई केजल ने जीता था। 1901 में चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार सर्वप्रथम एमिल एडोल्फ वॉन बेहरिंग को प्रदान किया गया था और सबसे अधिक आयु में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करता महिला का नाम है डोरिस लेंजिंग। ये भी आपको ध्यान रखना है। ये सभी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के हैं जो मैंने आपको करवाए। अब आपके लिए दो क्वेश्चन का टेस्ट है, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में लगा लीजिए, बाकी लास्ट में कंप्लीट बुक के बारे में बताने वाला हूँ। तो पहला क्वेश्चन आप सभी के लिए टेस्ट का, पहली बार नोबेल पुरस्कार कब दिए गए थे? चार ऑप्शन है आपकी स्क्रीन के ऊपर। दूसरा क्वेश्चन है, किसी एक क्षेत्र में अधिकतम कितने लोगों को नोबेल पुरस्कार दिया जा सकता है? चार ऑप्शन है। आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। वीडियो आपको कैसी लगी है मुझे ज़रूर बताना है आपने कमेंट बॉक्स में, ठीक है। वीडियो कंप्लीट हो गई है। ई बुक की वेबसाइट आप नोट डाउन कर लीजिए, W W W dot Ravi books P D F dot com, ठीक है, W W W dot Ravi books P D F dot com, ये हमारी बुक की वेबसाइट है, ठीक है। यहाँ पे जाके हमारी बुक्स को बाय करके अपने exam की तैयारी को बहुत मजबूत बना सकते हो, ठीक है। साथ में आपको यहाँ पे जो हमारी इलेवन थाउजेंड जी के जी इसकी जो पी वाई की वो भी आपको मिल जाती है। पार्ट वन इसका लॉन्च हो चुका है, थाउजेंड क्वेश्चन है इसमें, ठीक है। बाकी पार्ट टू भी आपको मिल जाएगा जल्दी, ठीक है। Current Affairs की बुक भी बाय कर लेना, जनवरी से सितंबर तक ये आ चुकी है, ठीक है। इसी वेबसाइट पे आपको मिल जाती है। मोबाइल एप्लीकेशन पे आपको जाना है फ्री टेस्ट लगाने के लिए, फ्री टेस्ट वाला ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। जो भी ट्रेंडिंग टॉपिक होता है यहाँ पे आपको फ्री टेस्ट मिल जाता है। टेस्ट बहुत ज़रूरी है, टेस्ट ज़रूर लगा लेना। बाकी कोई भी आपको पेड कोर्स चाहिए यहाँ पे आपको मिल जाता है हमारा, ठीक है। eBook की website W W W dot Ravi books P D F dot com मैं आपको बता चुका हूँ। आपको वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताना। अगला वीडियो आपको किस टॉपिक पे पढ़ना है वो मुझे ज़रूर बताना। अगर आपको ट्रिक वाली वीडियो चाहिए इस टॉपिक पे तो वो भी मुझे आप ज़रूर बताना, मैं आपके ट्रिक वाली वीडियो भी ज़रूर लेकर आऊँगा, ठीक है। आप मुझे कमेंट करना कि वीडियो कैसी लगी है, ठीक है फ्रेंड्स। मैंने बहुत मेहनत करी थी आप सभी के लिए बेस्ट कंटेंट को इस वीडियो में रखकर। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.